अगर आप फेल हो गए हैं तो आपको कभी निराश नहीं होना चाहिए और कभी भी गिव अप नहीं करना चाहिए। डॉक्टर APJ Abdul Kalam जी ने कहा है कि फेल का मतलब होता है फर्स्ट अटेम्प्ट इन लर्निंग, यानी कि फेल होना सीखने का पहला प्रयास होता है।
अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये बिल्कुल फ्री है। आपका एक लाइक हमें बहुत Motivation देता है।
फेल होने पर निराश होकर बैठ जाना या गिव अप करना सही तरीका नहीं होता है। हर सफल व्यक्ति अपने जीवन में कभी न कभी फेल जरूर होता है। फेल होना हमें अपने प्रयासों और इसमें होने वाली गलती को ढूंढने का मौका देता है। इसलिए फेल को एक नया अवसर समझ के अच्छी तैयारी के साथ फिर से शुरुआत करनी चाहिए। दृढ़ निश्चय के साथ फिर से मेहनत करें और प्रयास करें, क्योंकि अथक प्रयास ही सफलता की एकमात्र सीढ़ी है। विजेता वही होता है जो बार बार असफल होने पर भी उठ खड़ा होता है। जिसने गिरकर उठना सीख लिया वो जीवन में कभी हार नहीं मान सकता। किसी दिन जब आपके सामने कोई समस्या ना आए तब आप समझ लेना कि आप गलत मार्ग पर चल रहे हैं। सभी कुछ एक प्रयास में असफल होने के बाद छोड़ दिया गया होता तो अब तक कोई आविष्कार ही नहीं हुआ होता। वैज्ञानिकों ने जितने प्रयास किए उनसे हमेशा कुछ न कुछ पाया है। आपको भी सफलता के लिए प्रयास करने होंगे और फिर आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। इसलिए फेल का मतलब असफलता नहीं समझे, उसे सफलता का पहला प्रयास समझे।